हेलो एसल के मेरे मित्रों दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त और इस लेक्चर में आपका होस्त बिटू जितने भी मेरे दोस्त हैं सारे क्लास में आजाओ आजाओ सारे आजाओ विराड शर्मा रोहित कोली सचिन कुमले महिंदर तेंदुलकर जितने भी हैं सारे आजाओ अब देखो, मैं क्यों आया हूँ, लेक्चा लेने, इंग्लिश पढ़ाने, और सच बताने, सच क्या है, अपना मेन फोकस है, IIT, NEET, JE, और बोर्ट्स फोड़ना, सब फोड़ेंगे, अपन सब क्लिए करेंगे, परन्तु उसके लिए, जिस चीज को जिता समय देना चाहिए, उतना समय लगे, उतना समय पन दे, वो जरूरी है, इसलिए, इस English के हमारा जितना भी सेशन चलेगा, उसमें हम उसको उतना टाइम देंगे, जितना सफिशेंट है, जितना उसमें देना चाहिए, फाल तुमें इसमें एक्स्टर टाइम देके, कहीं और कॉम्प्रमाइस करना पड जिसे माल लो, इस चैप्टर का रोती बनाएंगे, तो इसका जो भी आटा है, वो आज अपने आपर गुंदने वाले है, फुल चैप्टर एक्सके द्वारा, इस चैप्टर में, इस फ्यतन के लावा, कु՝ भी नहीं है, अपने में पिछल़्ले लेक्सर में इस चैप्टर कुछ भी नहीं बता है कुछ ही नहीं करना मेरे दोस्त कोशिंस पढ़ेंगे concept clear खतम formula chemistry physics math जितना भी दिमाग वहां पे इतना सा लगाना पड़ता है यहां पे इतना सा लगाना है उसका खतम कर देंगे इस chapter को ठीक है उससे पहले देखो तुम्हारी एक आदत है सब की आदत है मेरी भी थी जब मैं student था इतना जादा time अपन नहीं दे पाते हैं बीच में छोड़ देता है तो इसलिए अभी वीडियो को starting मैं task दे कर जा रहा हूँ वो task तुम्हें करना है होते गया है अपन किसी चीज को अगर मन में रखते हैं और उसको अपन लिखते हैं तो वो चीज proof सत्य हो जाए वो चीज truth में बदल जाए इसके बहुत जादा chances होते हैं तो इसलिए एक काम करो comment section में जाओ और जो भी तुम बनना चाहते हो वो एक sentence में बया करो English में जैसे I want to be a doctor और मेरी कोशिश क्या है तुम्हें समझाने ही कि कि तुम job मत लिखो तुम अपना aim लिखो अपना vision लिखो जो तुमारा सपना है वो लिखो जैसे कि doctor नहीं मैं इतने लोगों की जान बचाना चाहता हूं engineer नहीं मैं आशियाना बनाना चाहता हूं scientist नहीं मैं research करना चाहता हूं खोच करना चाहता हूं मैं police वाला नहीं मैं सत्य को बचाना चाहता हूं crime के खिलाफ करो मुझे बता है कुछ बच्चे करेंगे कुछ बच्चे नहीं करेंगे बड़े से बहुत कम टाइम लगता है तुम यह सोच के कर लो कि तुम उस सपने की तरफ एक क्लोज पहुच जाओगे एक कदम बढ़ा लोगे यह लिखने से होता है तुम लिखोगे न यह चीज प्रूफ होगी यह चीज सत्य में बदली जाएगी इसी के साथ यह था अपना छोटा सा टास्क या फिर मोटिवेशन भी कह सकते हो आपने शुरू करते हैं इस काम के लिए उसको गुंदना शुरू करते हैं चलो फुल चैप्टर कोशिंस के त्वारा पूरा चैप्टर ओके लेट स्टाट इट शुरू करते हैं अपन फर्स्ट कोश्चन आपके तंप्र स्क्रीन पे फोन की स्क्रीन पे जिस पे आप देख रो उस पर यह रहा वट इस आ काइंड इन चैल्व प्यर डिड़ वर पैमलेड एक गडिड़ कंवा दास फेल कमला दास हमारी पोएड है यहां पर और तो भाई पहन कहा गया यह तो यह देखो यह लेजर आरही है मजाख हो रहे का यहां पे मेरे साथ पहना नहीं रहे कोई बात नहीं है अपने हार नहीं भानेंगे अपने जो को भी आपने उसे कर लेंगे इसको फेक देते हैं नहीं फेकेंगे बहुत महंगाता है अपने ऐसी काम चलाएंगे ठीक है पीची जलते है और एक का मतलब जो में लिखना चाहता था जिस प्रियास में विफल हुआ जिसमें मेरे साथ धुका हुआ सबेंड के दोड़ा उइक का मतलब में लिखना जाता है इसका मतलब होता है दर्द ठीक है आपको बता है अपन करते हैं bilingual session इसमें क्या होता है English Hindi दौन में पढ़ जाता है ताकि अपन को पूरा concept जैसा आशी सर कहते हैं मक्खनों ठीक है कभी ने किस प्रकार का दर्द और पीड़ा महसूस करी questions समझ लिया questions पढ़ लिया चलें आगे चलो okay let's read it the poet is pain to see यह देखो यह क्या हुआ यह answer का आर बीच में आ गया अभी अडंगे लगा रहा है अभी अपनको obstacle पर focus नहीं करना अपनको अपने goal पर focus करना है इसको गूल देते हैं अपने main focus पर अपना goal क्या है the poet is pain तुम यह की पढ़ाई करोगे नीट की पढ़ाई करोगे फोन में notifications आएंगे instagram काएंगे facebook काएंगे whatsapp काएंगे unsanthi जाएंगे whatsapp message आएंगे उनसे पर focus नहीं करना अपनको goal पर focus करना है चलो इसको अटा देते हैं इसको mindset आ देते हैं the poet is pain to see her mother's dull and colorless face she is hurt to see that her mother's face looks like that of a dead body she is afraid that the fact she is afraid of the fact that she may not see her mother alive next time चलो मैं बताता हूँ the poet is pain to see her mother's dull and colorless face जो कवित्री हैं जो हमारी poet हैं जो की कमला दास हैं जिनका नाम वै दर्द में हैं और पीडा में हैं अपनी मा का चमक हो चुका जुर्नियों वाला या फिर कलर से बेरंग चहरा देख के जो की हुई उनकी मा की उमर के कारण है she is hurt to see that her mother's face looks like that of a dead body उनकी जो मा हैं उनका चहरा इस धलती हुई उमर के कारण एक dead body जैसा यानि की एक मृत शरीर जैसा बोलने में अच्छे ही लगता परन्तु यही शब्द है मुझे बोलना पढ़ेंगे उनकी मा का चहरा एक मृत शरीर जैसा प्रतीत होता है she is afraid of the fact that she may not see her mother alive next time और इस बात से उनको डर है जो कि अपने पढ़ा था अपन बाद में मैं बताऊंगा भी उनका बचपन का fear था बचपन का डर था वह इस बात को लेके घबराई हुए कि वह अगली मुलाकात में शायद अपनी मा को ना देख पाए यह उनका डर है यह उनका एक है दर्द है मैंने बताया था ना पीड़ा है पेन है चलो पूरा एक बार में रीट करते हैं the poet is pain to see her mother's dull and colorless face she is hurt to see that her mother's face looks like that of a dead body she is afraid of the fact that she may not see her mother alive next time next, Hindi में turn करते हैं कवी अपनी मा के बुड़े एवं जुरिये वाले चेहरे को देखकर उदास हैं वह यह सोचकर दुखी है कि उनकी मा का चेहरा किसी लाश जैसा प्रतीत होता है और वह इस बात से डरी हुई है कि वह अपनी मा को अगली बार जीवित नहीं देख पाएंगी यह उनका डर्द है पीड़ा है एक है पेन है जो उनके मन में है और जिसको लेके जिस बात को लेके डर है वो यह है जो आपके सामने है कि वह अपनी मदद को अगली बार मा को अगली बार नहीं देख पाएंगी जीवित यह पॉसिबिलिटी है यह संभावना है इसको लेके वडरी हुई है आगे चलें चलें कौन कोहली क्या कह रहा है अच्छा ठीक है चलते हैं आगे चलो दूसरा कोशन देखो ऐसा अब रूटी चालों की बनानी है क्या फाइदा वही तो कोशन कम है परन्तु इस चैप्टर का निचे ओड़ा और यह मैं समझें यह पर चैप्टर निप्टा दिया इसके आदमे एक और चीजी लेके आओंगा इसका अपना पोएम के जो करेंगे या फिर अगर एक्जाम वाला कोशन देता है तो अपन कैसे उनको तोडेंगे फोडेंगे मरोडेंगे ठीक है पांच नमबर में से निकाल खीचेंगे जितने भी नमबर का वो निकाल देंगे चलो और इसकी बाद एक और वीडियो आएगा जिसमें अपन लाइन बाइन स्टैंजा से कोशन बनाएंगे जो किया आता है कि आपको स्टैंजा दे दिया जाता है और उसमें से कोशन देते हैं उनसे आंसर करने पड़ते हैं अपन अभी इस तो फोकस करते हैं Why are the young trees described as sprinting? स्प्रिंटिंग का मतलब होता है दौर लगाना स्प्रिंटिंग का मतलब होता है दौर लगाना शलो Why are the young trees described as sprinting? छोटे छोटे पेड़ों को दौरता एवं भागता हुआ क्यूं दरशाया गया है? क्यूं उनकी क्तुल्ना हुसेन बोल्ड से करी गई है? ऐसा chapter में लिखा है, ऐसा मैं बता रहा हूँ क्यूं उनको धावक दौरते हुए दिखाये गया है? इसका बहुत simple logic है तुम physics वाले बच्चे हो भाई, तुमें तो आपकोस पता है, कार इदर जा रही थी, पेड़ों के हुए थे, कार जा रही थी, पेड़ों के दौरते हैं अब उसको कभी ने, कभी ओंको physics से मतलब नहीं, उनको मतलब है क्यासा दरशाया जा रहा है, असलियत से नहीं क्यासा दरशाया जा रहा है, उसको वो कलम के द्वारा कागस पतारते हैं, ठीक है, चलो इसका उत्तर देखते हैं अपन, मैं दिख रहा हूँ, मैं इदर आजाता हूँ, the car was moving when the poet looked outside at the trees, they appear to be sprinting because the car was speeding past them in the opposite direction, the young trees, young पे वो लगाया है, कॉमास लगाया है, upper head कॉमास, क्योंकि यहां पे young जो है, वो एक metaphor है, उनको दरशानी के लिए एक adjective लगाया है, the young trees represented life in contrast to your mother's approaching death, contrast मतला उससे विप्रीत, contrast मतला उससे विप्रीत, काला का contrast, white, white का contrast, black, अच्छी का contrast, बुरा, बुरे का contrast, अच्छा, शांती का contrast, अपना बगलवाला देश, चलो आओ, अपना फोकेस कर देंगाँ आपे, हाँ, the car was moving when the poet looked outside at the trees, they appear to be sprinting because the car was speeding past them, in the opposite direction, the young trees represented life in contrast to her mother's approaching death, इसका मतलब क्या है, जब कभी ने बहर की ओर देखा, तब उनकी कार रफ्तार में थी, पेड दौरते या भागते हुए इसलिए प्रतीत हो रहे थे, क्योंकि उनकी कार रफ्तार से पेड़ों के विप्रीत दिशा में जा रही थी, यह चोटे उर्जा से भड़े पेड जीवन का सुरूब लग रहे थे, जो कि उनकी मा से एकदम विप्रीत है, उनकी मा बूरी हो चुकी है, जीवन के अंतिम समय में हैं, परन्तु जो पेड बाहर हैं, वे तो नए हैं, उर्जा से भड़े हुएं, उनकी तो पूरा जीवन बाकी है, उनकी उचाईयों पर चुना है, वे गगन को टच करेंगे, इसी लिए ये contrast बनाये गया, एक विप्रीत दिर्श्य दर्शाया गया यहाँ पे young trees, छोटे-छोटे पेड़ों और मदर के लिए, है ना, समझ गए? कार उनकी तेज रफ्तार में जा रही थी, और जो पेड़ है विप्री दिशा में जाते हुए दिख रहे थे, क्योंकि उनकी कार विप्री दिशा में जा रही थी. और इसलिए जो पुराने उनके खयाल आये थे कि मेरी मा को मैं अखली बानी देख पाऊंगी उनसे ध्यान बटका निकली जो उनने बाहर देखा तो उनने उन्हें यंग प्रीज को देखा और कभीयों का काम क्या होता है दिर्शे को उनको एक अलग तरीके से समझते हैं कवी उनका दिमाग कुछ अलग होता है वो फॉर्मूलेज या फिर लॉजिक में बिलीव नहीं करते हैं वो बिलीव करते हैं हर चीज में खुबसूरती देखना हर चीज में एक छुपा हुआ अंदास देखना तो उन्होंने वह देखा और उन्होंने वह सोचा कि यह यंग प्रीज हैं यह दोड़ते भागते प्रतीत हो रहे हैं पर उन्तु मेरी माँ जो डल हो चुकी हैं आराम कर रही हैं जपकियां ले रही हैं वे अब उनमें एक शैलीनता है शान्ती है जो कि आपने मिर्त्यू की और बढ़ रही है जो ये बात स्विकार नहीं करना चाहती है हमारी कवित्री कमला दास समझ गए चले चले स्प्रिंट करें आगे चलते हैं शलो नेक्स्ट कोश्चन ओकेई यहां पर पर आपने ओवरेट कॉमाज लगाए है क्योंकि ये एक दिर्श्य दर्शानी के लिए लिए सकते हैं इसको असलियत के रूप मैं नहीं लिए सकते हैं स्पिलिंग का मतलब होता है फैल जाना तो असलिए वो कहना चाहते हैं बच्चे फैलते हुए घर से निकल रहे थे वो हता है ना अपने बोलते हैं कि यार तेरे पंक लग गए क्या जादा उड़ मत तो उसके सच में थोड़ीना पंक लगते हैं यार उड़ता थोड़ीना है वो वो तो बोलने के लिए बोलते हैं वैसे है question कहा है why has the poet brought in the image of the married children spilling out of their homes poet ने कवित्री ने spilling out of their homes से children को क्या दर्शाना चाहते हैं इसके द्वारा वे readers को जो हम पढ़ने वाले हैं इनको क्या भताना चाहती है कवित्री ये हमारा प्रशन है बहुत जरूरी प्रशन यह आता है कवि ने बच्चों के प्रती spilling out of their homes किस संधर्व में कहा है प्रशन पढ़ लिए हिंदियों पढ़ लिए हिंगिश्यों पढ़ लिए तेलुकुता मिलमा भी उपलब्द नहीं है गुजराती मुझे भी नहीं आती ठीक है चलें आंसर की तरफ चलते है ओकेई शलो जैसे की कवित्री ने पेड़ों से एक दृष्ट को जोड़ा था अपनी मा के चहरे से प्रीट देखा था उसी तरह उन्होंने ये चिल्डिन को भी देखा बच्चे उर्जा से भरे हुए खुल के जिन्दगी जी रहे हैं जिन्दगी जीने के लिए उत्साहित हैं परंत उनकी मा जो की मित्यू की तरफ जा रही है उनका चहरा मुर्जाया हुआ है जुर्या आ चुकी हैं जिनमें उर्जा की कमी है शैलीन ता है शीतलता है वे एक दम विप्रीद है दोनों एक दूसरे से इसलिए उन्होंने कहा है कि जिसमें कि जीवन वे उर्जया से भरे हुए बच्चे तथा दूसरी और बुज़र्ग वे उम्र से ग्रस्त उनकी मा है समझ में आया, समझ में आया, समझ में आया important question है यह important question है यह समझ माया चलें आगे, ओके चलो, next question why has the mother been compared to the late winters moon फिर से, why has the mother been compared to late winters moon कविता कविता में मा की late winters moon से क्यों तुलना की गई है आपका प्रशन पढ़ लिए आपने मैं फिरसे बढ़ देता हूं कौन कर रहा है रोहित कोली कर रहा है कि कुरशन फिरसे बढ़ें ओके ओभी कर रहा है कि रिकेट में बिजी है तो कुरशन बढ़ दो ओके Why has the mother been compared to the late winter moon कविता में मा की late winter moon से क्यों तुलना की गई है यह हमारा प्रश्ण है इसका उत्तर भी हम देखेंगे in 3, 2, 1 पांप चलो आंसर just as a late winter's moon looks hazy and appears to look bright appears to lack मतलब कमी, lack मतलब किसी चीज की कमी, appears to lack brightness and lushya, lushya मतलब चमक अभी वो pen ने दोका दे दिया वरना आपन लिख देता मैं यहापे pen के दोके कारणा पां लिखनी पार है बट कोई बात ने फिर से पढ़ते हैं just as a late winter's moon looks hazy and appears to lack brightness and lushya due to mist and fog similarly the poet's mother who is now old looks pale and devoid of exuberance, exuberance का मतलब होता है उर्जा उर्जा होती है ना, energetic उसको दर्शाने का एक word है exuberance, और devoid का मतलब होता है निरहित, मतलब उसमें वह चीज़ नहीं है, तो devoid of exuberance मतलब, exuberance energy को, energetic को, उर्जा को, उर्जित को प्रकाशित करने का यह सब्द है और devoid का मतलब होता है उससे निरहित, उसमें वह चीज़ की कमी है, नहीं है, lack है समझ गे तो devoid of exuberance का मतलब है energetic उर्जा energetic उर्जा energy उर्जित इन सबसे रहित इनमें यह जी थी कमी है यह नहीं है ठीक है हिंदियों बढ़े इसको चलो जिस प्रकार सर्दियों में चांद धुंदला हो जाता है एवं धुंद और कोहरे के कारण वे अपनी चमक को खो देता है उसी प्रकार कवी की मा ने अपनी उम्र के कारण अपने चेहरे की चमक को खो दिया है उनका चेहरा मुर्जाया हुआ एवं निराश लगता है इसी लिए कभी ने अपनी मा की तुलना लेट विंटरिस मून से करी है और तुम्हें तो बताई होगा मेरे मित्रों दोस्तों मून जो है चांद जो है उसक चांद की फिजिक्स पता है पूरी की क्यों फेज होते हैं क्यों मून्स होते हैं आशी सर की क्लास लेते हो तुम बहुत समझदार बच्चे हो अगर तुम मैंसे कोई कभी है तो उसके लिए चांद इंसानों को कंपेर करने का सिच्वेशन को कंपेर करने का एक बहुत जुन्द और कोहरे के कारण। Similarly, the poet's mother, who is now old, looks pale and devoid of exuberance, energy urja, devoid से रहित। Her face looks dull and colors due to old age. ठीक है? हिंदी में करते हैं? मलिंगा हिंदी तो समझवाँ जाएगी न भाई? चलो हाँ! जिस प्रकार सर्दियों में चांज धुल्ला हो जाता है एवं धुन्द और कोहरे के कारण वे अपनी चमक को खो देता है। उसी प्रकार कवी की मा ने भी अपनी उमर के कारण अपने चेहरे की चमक को खो दिया है उनका चेहरा मुर्जाया हुआ एवं निराश लगता है इसलिए कवी ने अपनी मा की तुलना तुलना लेट विंटर्स मून से करी है hit करना है अपने को late winter so moon से क्यों कर ही है तुम्हें answer आ जाना है पुरा का पुरा है ना पेश करता हूं आपके सामने यह रहा अपना answer ठीक है चलो आपन चलते हैं आगे next question यह रहा मेरी computer screen पे आपकी phone की screen पे laptop जस पर आप what did Kamla Das think when she looked at her mother जब कमला दास ने अपनी मां की ओर देखा तो उनके मन में क्या विचार आए पर इसे पड़ देते हैं वरना फिर मलींगा को बुरह लग जाएगा What did कमला दास think When she looked at her mother जब कमला दास ने अपनी मां की क्या विचार आए क्या विचार पर कट हुए यहां पुछला लेक्शर पड़ा है और नहीं आ रहे तो इस कोशिन को याद रखो कि आंसर से मिलनेहां जरूलाइगी किश्अर करने ने पड़ने के लिए पॉम्हें पड़ना की तुम्हें नगा है है यह अर पहले एखने हैं तो फिश्क पर चोनिma में तरह की कितला obvious every action has an equal and opposite reaction plane उपर की तरफ उड़ा तो यह R को धक्का मारते वे गिर गया याद रखना यह स्प्लेन की वैसे मेरी टाइपिंग की गलती निया यह मैंने सही टाइप किया दा परना तो जब यह प्लेन उड़ाना तो Newton की थाड़ लो की वैसे R नीचे गर गया Newton का थाड़ लो चलो As the poet drove to Kochi airport Drive का पास्ट फॉर्म है यह सौंज में आ रहा है चलो As the poet drove to Kochi airport She watched her mother dozing open mouth Dozing का मतलब क्या होता है भाई Dozing का मतलब क्या होता है जब तुम Physics, Maths की क्लास कहीं और प्लैटफॉर्म से लेते हो तो Dozing हो जाती है तुमें या फिर क्लास में लेते हो जबकी आ जाती है पर तुए ASL पे ऐसा नहीं होता भाई यहाँ पे आशी सर का मक्षन है विक्रम सर का सांदार है शुभा सर के हतियार है और गगन सर का NCRT है नहीं समझोगे इसलिए रटो तुम पुषपे अंदर सर के DPPs हैं शांदार वाले और रेन्यू मैम की शकास biology पढ़ते हैं अपन इसलिए यहाँ पे तो इसका सवाल है नहीं उठता चलो फिर से पढ़ते हैं अरे मैं तो मेरा नाम भूल गया तो में लिख देना जो भी तो में लगे As the poet drove to Kochi airport She watched her mother dozing जबकियां लेते हुए Open mouth The poet thought that she looked old and withered Withered का मतलब पुराना जैसे होता है कागज बहुत टाइं हो जाता है उसमें जर्री वो पढ़ जाते है रेशे निकल लगते है देखते सी अपन पास लएता है पुरानी चीज़ है उसको विधर्ट कहते है विधर्ट मतलब अगे निकल चुके पुराना, worn out, tear, fear, हुआ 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 वैसे उसको विधर्ट कहते है जो महा ए शब्ट विधर्ट का क्या मतलब होता है बताँ मुझे वुट स्टिल वी एलाइव ओन रिटन, हचाल्फट फियर अफ नुजिंग अम मदर अगेन हॉंटेड हर, हॉंटेड का अतलब क्या होता है, एक मूवी भी है, पर अपन अपन को मतलब है, इंग्लिश ते हॉंटेड का मतलब होता है डरा देना, Haunt का मतलब होता डराना Haunted मतलब वो डर गई थी वो जो उनका बच्पन का डर था ना कि मैं मेरी माँ को खोदूंगी वह डर उनको वापिस आ गया था और इस बार शाहिद ये डर सच भी हो जाए परन्तु हमरे पास My Mother 66 Part 2 जैसा कुछ भी नहीं है Chapter 2 जैसा कुछ भी नहीं है तो देखते है अरे हर चीज के जी एफ थोड़ी नहीं थे भाई इसका Part 2 आजाएगा As the poet drove to Kochi Airport She watched her mother dozing open mouth Dozing का मतलब मैंने बता दिया है जपकिया लेना The poet thought that she looked old and withered का मतलब मैंने बता दिया पुराना हुआ जिसको देखती है अपने बता दने पूरानी चीज है Which disturbed the poet and she wondered whether her mother would still be alive on a return Her childhood fear of losing her mother again haunted her अभी आएगा हिंदी में हिंदी मैंने इसकी लिखा है ताकि तुम्हें साँज मैं है बाकि इसकी need नहीं है अपन को English में ही आंसर करने है पता है ना English में आंसर करने subject English में परन्दू तुम्हें साँज में आया तुम्हें कोई दिक्कत ना हो इसलिए अप उनने इसको हिंदी में भी लिखा है चलो जब कभी अपनी मा के साथ कोची हवा यड़े की ओर जा रही थी उन्होंने अपनी मा को जबकी लेते हुए देखा तब उन्होंने सोचा कि उनकी मा अब बूरी तथा कमजोर हो चुकी है इससे वे विच्रित हो गई तथा उन्होंने सोचा कि क्या वो अपनी मा को अगली बार देग भी पाएंगी या नहीं अपनी मा को खो देने का उनका बचपन का डर वापिस आ गया ओके आगे चलें फिर से पढ़ू मैं कौन कह रहा है ये अरे पता नहीं कौन कह रहा है चलो वापिस पढ़ते हैं अपन मलिंगा तो नहीं आया ना नहीं ने मलिंगा तो चला गया जब कवी अपनी मा के साथ कोची हवाय अड़े की और जा रही थी उन्होंने अपनी मा को जपकी लेते हुए देखा तब उन्होंने सोचा कि उनकी मा अब बूली तथा कमजोर हो चुकी है इससे वे विशलित हो गई तथा उन्होंने सोचा कि क्या वो अपनी मा को अगली बार देख भी पाएंगी या नहीं अपनी मा को खोद देने का उनका बच्पन का डर वापिस आ गया था अपन चलते हैं next question के उपर क्योंकि अपन को डर है कि कहीं अपन जाधा समय स्पे न लगा दे और अपने जुमी सब्जेक्ट है उनकी preparation में कम टाइम ना बच जाए चलो next question ये रहा read कर लिया कर लो कर लो चलो शुरू करते हैं how does Kamala Das try to put away the thoughts of her aging mother Kamala Das ने अपनी मा के बुड़ापे के विचारों को कैसे हटाने का प्रयास किया repeat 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 how does Kamala Das try to put away the thoughts of her aging mother Kamala Das ने अपनी मा के बुड़ापे के विचारों को कैसे हटाने का प्रयास किया Kamala Das ने क्या किया जब उनको ख्याल आ रहे थे कि मेरी मा की age हो चुकी है मैं अगली पर नहीं देख पाऊंगी सारे विचार आ रहे थे negative thoughts आ रहे थे उन्हें क्या किया उन्हें दिस्क्राइशन के साहा लिए उन्हें बाहर देखा चलो आओ Kamala Das finds it hard to accept the fact of her mother मेरी भी जुआ लड़क जान लड़क देखो क्या हो रहे है चलो Kamala Das finds it hard to accept the fact of her mother growing old as it brings back to her mind her childhood fear of losing her mother She makes a deliberate effort Deliberate मतलब प्रयास किया उन्हें कड़ा or to drive or put away such thoughts by looking outside the car at the sights passing by उन्हें क्या किया विकार में अपनी मा के साथ बैठी थी उन्हें मा को जपकी देतो है देखा उनका पुराना चहरा देखा उनको मन में एक image बनाई एक दिर्ष्य मनाया जिसमें उन्हें उन्हें अपनी मा को मा के चहरे को old winter's moon से compare किया परन्तु उनको thoughts आनले कि मेरे बचपन का जो fear header है कि मैं मेरी मा को एक दिन खो दूँगी वै शायद तच हो जाए इसलिए उन्हें इस से लड़ने के लिए इस से ध्यान बठकाने के लिए अपनी खिड़की से बाहर देखा बाहर देखने पर उन्हें यंग trees पोईट पॉदे थी कि नौजवान नवजाद पेड़ पॉदे मिले जिससे उन्हें लगाई तो यंग है और ये विपरीद दिशा में जा रहे हैं तो ये दोड़ रहे हैं उन्हें घर से निकल तो ये बच्चों को देखा और ये दोनों चीज़ें उनकी मा से बिलकुल विपरीद थी क्योंकि ये दोनों उर्जा का प्रतिक थी और उनकी मा उर्जा का नहीं थी शीतलता का थी, मृत्यू की तरफ बढ़ रहीं थी, इसलिए उन्होंने शीतलता उर्जक हो दी थी, उनके चैरे पे चमक नहीं थी, ठीक है, चलें, चलें, चलो, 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 आगे चलते हैं, अब आएका हिंदी में, कमला दास्त के लिए अपनी मा के बुड़ापे को स्विकार करना मुश्किल था, क्योंकि इसकी वज़े से उनके मन में अपनी मा को खोने के ख्याल वापिस आने लगे थे, इन्ही सब ख्यालों से मन को दूर करने के लिए, उन्होंने अपनी कार से बाहर के नजारों की और दे चलो, नेक्स्ट कोशिन की और बढ़ते हैं, भाई खतम, पता ही नहीं चला न, देखा, चैप्टर निचोल दिया अपनने, आटे की रोटी बनना तैयार हो गई, तो बस उसको खाना है, ठीक है, समझ में आ गया, और यह मां समझना, आपनने चैप्टर नहीं खतम कर दिया, इसका मैं एक और पार्ट लेके आँगा, क्योंकि क्या होता है न, पोएम से न, अपने इंग्लिश के अक्जाम में एक पार्ट आथा था था, आपने पोएम का एक पैरग्राफ होगा, और उससे आंसर्स बनाने होंगे, एक पैरग्राफ दे दिया जाएगा, तो अगले वी तो यह questions पढ़ लिए, तो मैं पूरा chapter खताम हो चेका है, ओके, this was me, बिटू, thanks for staying with me, यह था हमारा chapter, my mother 66, important questions करे हमने, thank you मेरे मित्रों, bye bye, हम जल्दी मिलेंगे, bye